नमस्कार दर्शकों प्रणाम मित्रों हमारी योट्यूब चैनल में आप सभी का हर्दिक स्वागत है आज का ये वीडियो बहुती खास होने वाला है इसे ध्यान से देखेगा बिना स्किप किये I will also speak in English so those who do not understand Hindi they can skip the video to the halfway to listen in English otherwise those who understand Hindi जो Hindi समझते हैं वो शुरुवात का अधा पोर्षन देखे और जो English समझते हैं उनके लिए बाकी का अधा पोर्षन दूसरे आधे में English में होगा तो ये वीडियो हिंदी और English दोनों में मैं आपके सामने रखने वालों साथ ही हमारी दूसरी YouTube चैनल है Make Money with Stock Market Guru आनंद जी उसमें भी ये वीडियो अपलोड होगा और आगे चलके मैं प्रयास करूँगा कि ये जो चैनल है अनुभवी पंडित इसमें केवल एस्ट्रोलोजिक के वीडियो रखूँगा और जो दूसरी चैनल बनाई है उसी में Stock Market के ही वीडियो सिर्फ उसमें होगे फिलहाल ये वीडियो दोनों चैनल पे अवेलेबल होगा तो जो भी दर्शक हमारे Stock Market में इंट्रेस्ट रखते हैं इंवेस्टमेंट ट्रेडिंग में इंट्रेस्ट रखते हैं वो हमारी YouTube चैनल Make Money with Stock Market गुरु आनन जी उस चैनल को अवर्श्य सब्सक्राइब कर ले बाकी प्रेडिक्शन, एस्टरोलोजिकल प्रेडिक्शन के सारे वीडियोस में इसी चैनल पे रखूँगा अनुभवविपंडित चैनल पे तो बहुत सारे दर्शक हमारे हैं जिनोंने हमें रिक्वेस्ट किया था कि मार्च 2021 में कॉपर बहुत गीरा है तो उसके बारे में कोई वीडियो बना करके बताईए कि उसमें क्या ट्रेडिंग टिप्स थी, क्या एडवाईजरी सर्विस थी और कैसे हमने अपने क्लाइंट्स को गाइड किया तो उनकी रिक्वेस्ट भी थी और मैंने पहले भी सब्टेंबर 2020 में वीडियो बनाया था उस समय कॉपर का रेट चल रहा था 524 रुपीज एग्जेक्ली 13 सब्टेंबर के दिन वो वीडियो हमने अपनी यूट्यूब चैनल पे अप्लोड किया था और उसमें हमने सभी कॉमोडिटीज के उपर टेक्निकल एनालिसिस प्रस्तुत किया था गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, नेचरल गैस सभी के विशय में हमने चर्चा की थी उसमें विशय इस रुप से मैंने कॉपर के लिए कहा था कि कॉपर को कुछ महिनों के लिए बाई करके रखना चाहिए उस समय copper का rate 524 रुपीज था उसके बाद वो 500 रुपीज तक गिरा भी था लेकिन उसके बाद continuous अब चलता गया और February में 730 के उपर पहुँच गया तो केवल 6 महिनों के अंदर copper के अंदर 208 रुपे जेतनी बड़ी तेजी हमने देखी 200 से ज्यादा रुपे की तेजी केवल 6 महिनों के अंदर देखी ये बहुती rarely ऐसी घटना होती है more than 40% upmove copper में जो आया तो जिन भी clients ने हमारे उस technical analysis को follow किया जो भी दर्शकों ने हमारे technical analysis को follow किया उन्हों 6 महिने में बहुती अच्छा मुनाफा हुआ इसके बारे में मैंने 18 February 2021, 18 February 2021 को भी एक update डाला था जिस दिन वो update मैंने वीडियो अपलोड किया था उस दिन copper 650 के आसपास था लेकिन उसके एक ही हफते के अंदर वहां से भी 70 रुपीज more than 10% अगेन उपर चड़ गया तो इस प्रकार से technical analysis बहुती सटिक होता है, National Stock Exchange की NSE Academy से I am a certified technical analyst और 11 सालों से market में काम करता हूँ और पहले से commodity market के प्रती थोड़ा ज्यादा जुकाओ है और commodities हमारी day to day life में जो physical चीजे हैं उससे जुड़ा हुआ है तो वो एक अच्छा platform है, commodity market से बहुती अच्छा profit मुनाफ़ा हम कमा सकते हैं, घर बैठें तो आप हमारी technical analysis, trading tips को follow करके आप भी इसका benefit ले सकते हैं मुझसे contact करने के लिए आप मेरे whatsapp, telegram, number के थो contact कर सकते हैं, इस video के description में और video की scroll line में आपको हमारा number प्राप्त हो जाएगा तो commodity market का एक benefit यह है कि अगर आप नौकरी करते हैं, आपका fix timing है, सुबह 9 बजे से शाम को 5 बजे तक का, उसके बाद भी commodity market रात को साड़क 11 बजे तक चलता है जो non-agric commodities है, non-agriculture product commodities है, तो नौकरी के बाद भी आप उसमें काम कर सकते हैं जो business करते हैं, वो भी किसी भी time लो उसमें देख सकते हैं और commodity market का wishes चीज यह है कि इसमें बहुत ज्यादा commodities नहीं है, गिनी चुनी commodities हैं तो 10 अलग-अलग commodities, 10-15 commodities हैं उसमें ध्यान रखना है, अगर आप agriculture commodities में काम करते हैं, तो वो अलग है उसमें ज्यादा commodities हैं, non-agriculture commodities, गिनी चुनी commodities हैं, तो उसमें आप focus अच्छे कर सकते हैं, लेकिन जबकि stock market की बात करें, तो उसमें हजारों shares हैं, तो और उसमें manipulation भी होता है, उस share किस company के हैं, उस company के internal बहुत सारी चीज़ें हैं, जो मैं पता नहीं होती हैं, लेकिन commodities का ज्यादा तर globally news मिल जाता है, हलाकि news लेट आता है, और technical analysis उसमें पहले काम कर लिता है, तो technical analysis ज्यादा follow करना जरूरी होता है, और आजकल market में technical analysis trend के opposite direction में भी market participants, commodities को, stocks को, index को खीचते हैं, तो इसलिए इसमें experience के भी जरूरत होती हैं, patience रखनी पड़ती हैं, courage रखनी पड़ती हैं, तो आज मैं आप सब के सामने March 2021 में जो copper गीरा है, तो गीरते हुए commodity में भी हमने अपने clients को कैसे बहुत ही अच्छा profit करके दिया है, तो उसकी summary, उसका details में आपके सामने profit loss statement आपके सामने प्रस्तुत करूंगा और पूरा वीडियो बाक आई दे, अपने client के trading account के back office में लॉगिन करके आपको वो वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगा, कुछ लोगों ने कहा कि photo morphing भी आजकल बहुत होता है, तो सिर्फ एक screenshot पे भरोसा नहीं होता, तो मैं आज वीडियो में दिखा रहा हूँ, लॉगिन करके live, तो आप देख लिजिए, और उसमें trade summary भी होगी, date wise profit loss होगा, सारी details आपके सामने प्रस्तुत करूंगा, तो आप भी इस प्रकार से हमारी technical analysis, trading tips, advisory service को follow करके, अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं, तो जुड जाइए हमारे स साथ इंतजार मत किजिए, क्योंकि समय सबसे मुल्यवान होता है, और सही समय का benefit उठाना वही अकलमंद व्यक्ति की निशानी होती है. अब मैं आप सबके सामने March 2021 का लिखा जोखा प्रस्तुत करूंगा, ये हिंदी में शुरुवात कर रहा हूं, इसके बाद English में भी बोलूंगा, I will also speak in English, so those who do not understand Hindi, can skip this to halfway to listen in English. पहले हिंदी में बात कर लेता हूं, तो हमारी trading advisory service, trading tips और trading guidance, हमारे mentorship के अंदर, जो भी clients ने trading किया है, उन में से किसी एक client के trading account के back office में login करके, आज मैं आपको March 2021 का trades, profit loss, treatment वगेरा दिखाऊंगा, ध्यान से देखिएगा, अगर आपने अभी तक हमारी investment advisory service, trading tips या investment guidance, mentorship नहीं लिया है, तो आप देख सकते हैं कैसे हम अपने clients को बहुती अच्छा profit महीने दर महीने करवाते हैं, आप भी हमसे trading advisory service, trading tips ले करके, इसी तरह से हर महीने profit कमा सकते हैं, तो यहाँ पर अभी मैं आपके सामने प्रस्तुत करूँगा, March 2021 का profit loss summary, trade details भी दिखा दूँगा, तो यहाँ सबसे पहले मैं commodity का आपको दिखाता हूँ, यहाँ commodity segment में select कर रहा हूँ, profit loss में combined ले रहा हूँ, realized भी ले सकता हूँ, उसमें फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि होई है, और जो duration ले रहा हूँ, वो February 22nd से ले रहा हूँ, तो 22nd February से 26th March तक का मैं duration ले रहा हूँ यहाँ पर, और जिस symbol या जिस commodity में trade किया था, वो copper है, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, copper 21 March future, तो copper का 2021 का March महिने का future contracts, उसमें हमने 22nd February से 26th March तक trading tips, trading advisory service दी थी, तो उसका यहाँ profit loss statement यहाँ generate होगा, और यहाँ देख सकते हैं, realized profit and loss 77,125, जी हाँ, तो यह 22nd February से 26th March, यह लगबग एक महिना है, trading days अगर आप गिने, तो 5 weeks, 25 trading days है, 25 trading days, इसमें जो red boxes दिख रहे हैं, यह इन दिनों में loss हुआ है, और जो green boxes देख रहे हैं, उसमें profit हुआ है, तो अगर आप calculate करें, तो 2, 4, 7, 9, 11, 13, 13 trading days ऐसे थे, जिसमें loss हुआ है, और 12 trading days ऐसे थे, जिसमें profit हुआ है, लेकिन फिर भी, फिर भी overall profit में हैं, हम और 77,125 का profit, सिर्फ copper के March futures में, लगबग एक महिने 5 weeks में कमाया है, कैसे कमाया है, वो सारा details में, यहाँ पर आपके सामने प्रस्तोत करूँगा, डे वाइस पहले देख लेते हैं, फिर आपको trade summary भी दिखाऊंगा, देखिए, पहली शुरुआ, 22nd February को, 1st day loss हुआ था, 12,000 का loss, लेकिन next day, 14,495, 14,495 का profit था, 23rd February को, 24th March को again loss था, 18,500, तो ऐसा नहीं है कि market में loss नहीं होगा, loss भी होता है, profit भी होता है, लेकिन overall technical analysis सही है, तो overall हम profit में आहीं जाते हैं, उसके बाद 25th March को 43,375 का profit था, तो ये है patience, पहले दिन loss हुआ तो हिम्मत हार के निकल जाएंगे, तो नहीं चलेगा, फिर profit हुआ, profit के बाद फिर बड़ा loss हुआ, लेकिन फिर भी हिम्मत थी, technical analysis पे भरोसा था, तो clients ने हमारी tips को continue किया, follow करते रहें, और 43,375 का profit 25th February को हुआ, 26 February को 34,825 का profit, तो देखिए, technical analysis सही था, लेकिन बीच में market opposite direction में, जाता है, तो loss भी होता है, 1st March को 12,000 का profit, 2nd March को 12,000 का loss, 3rd March को 20,000 का loss, 4th March को 18,000 profit, 5th March को 12,000 profit, 8th March को 12,000 loss, 9th March को 10,000 loss, 10th March को 8,000 का loss, 11th मार्च को 1100 का profit 12th मार्च को 750 का loss तो ये जो second week था, मार्च का second week वो बहुती बुड़ा था लेकिन फिर भी client ने continue किया follow करना और 15 मार्च को 6000 का loss 16 मार्च को 2800 का loss 17 मार्च को 2500 का profit 18 मार्च को 6000 का loss 19 मार्च को 3490 का profit तो मार्च का second और third week अच्छा नहीं रहा overall लेकिन देखिए last week शुरू होते ही 22nd मार्च को 31,900 profit 23rd मार्च को 11,600 profit 24th मार्च को 17,000 profit 25 मार्च 7,700 का loss 26 मार्च 435 का loss तो आखिर के दो दिन में भी loss था और copper मार्च विचर्स में trade करने की जब शुरुआ थी तो first day भी loss था लेकिन overall आप इसका total calculate करेंगे तो ये 86,000 profit होता है अब यहाँ 77,000 दिखा रहा है क्योंकि 9,000 brokerage और CB charges, commodity exchange के charges वो सब charges minus करने के बाद net profit हुआ 77,125 तो हम यहाँ पर अपने clients को जो भी trading tips देते हैं, advisory service देते हैं, वो technical analysis के base पे होता है I am a certified technical analyst, national stock exchange of India के द्वारा NAC academy चलाई जाती है, NAC academy से मैं certified technical analyst हूँ और 11 सालों से market में काम करता हूँ, शुरू से ही मुझे commodity trading का ज्यादा जुका हूँ था commodity trading के प्रतिप और आप में से बहुत सारे दर्शक जानते होंगे कि जब Samco Securities और CNBC Avas TV चैनल के द्वारा ट्रेडिंग competition, live trading competition रखी गई थी तो उसमें भी commodity में मैं winner बना था, तो commodity trading के द्वारा बहुती अच्छी कमाई कर सकते हैं commodity trading में मैंनत थोड़ी ज्यादा होती है क्योंकि ये सुबह 9 बजे से रात को 11 बजे तक लगबग 15 घंटे trading चलती है तो उसमें ध्यान रखना होता है, साथ ही इसमें global पूरे विश्व में जो भी उतार चड़ाओ, politics में, economics में जो भी events होती है, उसका भी commodities के उपर तुरंत effect होता है, तो इसलिए उसमें ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है लेकिन फिर भी इसमें कमाई के अच्छे मौके होते हैं, तो आपके सामने ये प्रस्तुत किया, March 2021 में copper futures में trade करके हमने अपने clients को more than 77,000 का profit करके दिया है, अगर आप भी चाहते हैं कि आपको भी ऐसा profit हो, तो आप हमारी trading advisory service, investment mentorship, trading tips ले सकते हैं, अब मैं आपको summary भी दिखा देता हूँ, trade summary, तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इस तरह से यह सभी date wise trades summary है, copper की, तो यह trade summary आपके सामने रखी, और इससे पहले आपने यहाँ देख लिया, पूरा date wise भी मैंने आपको बता दिया, किस date में कितना profit, तो 25 trading days हमने copper के March futures में काम किया, उसमें 13 days loss वाले थे, 12 days profit वाले थे, लेकिन technical analysis सही था, इसलिए जब profit हुआ, बहुत बड़ा बड़ा profit हुआ, जैसे 25 फेबरुआरी एक ही दिन में 43,000 का profit, 26 फेबरुआरी को 34,000 का profit, 22nd March को 31,900 profit, 23rd March को 11,000 profit, 24th March को 17,000 profit, तो ऐसे बड़े-बड़े profits हमने देखे हैं, तो market में up-down आती रहती है, technical analysis सही हो हमारा, तो loss के बाद profit हो ही जाता है, loss भी recover हो जाता है, और उससे आगे profit भी होता है, तो faith रख करके trading tips पे continuous काम करना पड़ता है, तभी success मिलता है, करके करेक, करेक,। तो अघर्ण nursing, ओरप्स वैलो ख। सूजया हम अलो, सूजया हम जर। वैलों मैं रिक उलस वीचे ऱ्से दिजान, जज्चे उल तो my यूटिवडर्या वैकर इनको सावाल, इस फ्योट्या हम्गर्डिया बहा निजे, आरी रे, ते रे, वैस, if you understand Hindi then watch this video from the beginning so the beginning part contains the Hindi अगर आप Hindi समझते हैं तो वीडियो के शुरुवात से देखें क्योंकि शुरुवात में हिंदी में बताया गया है and the second part of the video is in English so those who understand English can continue here this video is going to be very informative very beneficial very interesting so please watch this if you haven't subscribed our YouTube channel please click on the red subscribe button and click on the bell icon it's free you can there are no charges for subscribing our YouTube channel you can subscribe and click on bell icon so that you can receive the notification of our similar videos I have another YouTube channel make money with stock market guru Anandji so that is only for the videos about investment and trading so I will put this video on that YouTube channel also and on this YouTube channel Anubhaj Pandit I will try to put only videos related to astrology and predictions but for the time being I am putting this video on this YouTube channel Anubhaj Pandit also so those who are interested in our stock market related videos please do subscribe our another YouTube channel make money with stock market guru Anandji so let's start in this video I'm going to discuss about commodity trading copper trading profitable trading and mega profits so many of our viewers were asking us that what happened to our copper trading advisory service because the copper is falling in March 2021 so what happened to that because in September 2020 I had uploaded a video on this channel and I had told that we should buy copper for few months and copper will rise very high and we can get a good profit I had uploaded that video on 13th September 2020 and I had discussed about all the commodities gold silver copper natural gas crude oil etc and I had at that time copper was trading at rupees 524 then it came down to rupees 500 but then it started going up and in the month of February 2021 copper made high of 732 rupees yes so almost 40 percent increase in just six months more than 200 rupees rise in copper prices in six months this is very uncommon this happens very rarely and so now in March 2021 copper has been falling and it has fallen a good amount so people were asking what happened to that so in this video I'm going to show you what was our advisory service what was our trading tips and how we gave profit to our clients in copper in March 2021 so I will show you all the details about date wise profit loss about trade summary and all those things so keep watching and if you want to join us for for profitable trading if you want to recover your losses if you want to make big money from stock market commodity market then contact us our whatsapp telegram contact details are given in the video scroll line and in the video description if you have any other questions you can ask us in the comments so feel free to to contact us feel free to comment feel free to ask anything about stock market or investment regarding commodity trading commodities are integral part of our life we see these commodities in our physical world and commodity trading is a little bit different than the stock market because commodity trading especially non-agricultural commodities uh trading happens for uh from nine o'clock in the morning till 11 30 pm at night so almost 15 hours a day so those people who do job from 9 to 5 pm they can also look into the commodities after their office hours so they can also uh pay their attention to the commodities and business people can uh do anytime so that's a 15 hours trading and uh commodities are directly impacted by global events by uh global circumstances and all those things another important thing about commodities is that there are a few commodities to focus on unlike the stock market because in stock market there are thousands of shares thousands of companies are listed on stock market you cannot uh focus on every share every stock uh every time but here there are very few commodities uh roughly 10 15 commodities you can easily pay attention to the prices to the movements of the commodities and you can take your uh bull bets or bear bets on any of your commodities which you are interested in and you have a good uh 15 hours time to cover your trades so intraday trading is also uh very uh good in commodities and you can also carry forward if you have a proper technical analysis and if you have good uh balance in your trading account and i am a certified technical analyst i am certified by national stock exchange academy and i am into stock market trading for more than 11 years and many people of you know that i was a winner in commodities also in the live stock market trading competition which was organized by semco securities and and cnbc avas tv channel so i won't take much time and here is the uh details of march 2021 now i am going to show you the summary of profit and loss in the month of march 2021 and here you can see i have logged into the back office of a client for whom we provide a trading management service and trading advisory service so uh here we have selected the segment commodity and we have selected the date range from 22nd february to 26th march 2021 because this is the duration in which we provided trading tips and advisory service for trading in commodity in copper 2021 march futures contract so here you can see it is showing realized profit 77 125 yes this is the net net realized profit in five weeks just approximately one month from 22nd february to 26th march and here in this calendar you can see red boxes and green boxes red boxes are showing loss making days green boxes are showing profit making days so out of five weeks 25 trading days there have been 13 days when we made losses and 12 days we made profits but still overall we are in profit and that is not a small profit it's 77 125 profit so now i will show you uh details date wise and then i will also show you trade summary the first day 22nd february when we started trading in copper much to 2021 future contract the first day we had a loss of 12 000 but uh the client continued on having faith on our technical analysis next day there was a profit of 14495 again on another day 24th february there was a loss of of 18 500 so market will taste your patience market will taste your confidence market will uh trust your market will taste your trust market will taste your uh guts and then if you continue working continue uh following the technical analysis look 25th february profit of 43 375 and 26th february profit of 34 825 so the initial first day and third day were gave big loss approximately 30 000 loss in two days but in other three days 14 000 43 000 so 90 000 profit in three days and 30 000 profit loss in two days so this way a market would uh not give you profit every day market would surely give you losses market will surely surely pull you back but you need to have need to have faith in technical analysis you need to have patience you need to have courage you need to have persistence only then you can conquer uh and only then you can make profit only then you can succeed then uh in the month of march first march there was a profit of 12 000 second march loss of 12 000 third march loss of 20 000 4th march profit of 18 000 5th march profit of 12 000 then second week of march 8th march 12 000 loss 9th march 10 000 loss 10th march 8 000 loss 11th march 1100 profit and 12th march 750 loss so the second the second week of march was very bad overall it was a loss making week but still the client had faith and we continued trading 15th march again lost 6000 loss 16th march loss of 2800 17th march profit of 2500 18th march loss of 6000 19th march profit of 3500 approximately so the third week of march was not was also not so good that was also almost loss making week so the second week of march and third week of march were overall loss making weeks but still there is faith in technical analysis there is faith in uh the guidance and client continued to follow our technical analysis our trading tips and look the last week of the last week of march 22nd march profit of 31 900 23rd march profit of 11 000 24th march profit of 17 000 so big profit making week the last week of march 25th march loss of 7700 and 26th march loss of 435 so last two days of the march were loss making even the first very first trading day of the copper march future that was also loss making but still out of 25 trading days we had 13 loss making days and 12 profit making days still we made a total profit net profit of 77 000 if you make a some total of this daily profits and loss then you will come to a figure of 86 000 profit but out of that 86 000 profit 9 000 was in 9 000 were into the charges of cb charges exchange charges brokerage charges and all those things 9 000 were deducted and net profit came 77 125 so this way we need to follow technical analysis we need to have patience we need to have courage we need to keep going despite having ups and downs and only then we can reach a good successful end let me also show you the trade summary i showed you date wise profit and loss now i will show you the trade summary here is the trade summary and here you can see the date wise trade we started on 22nd february in copper 2021 march future and we continued till the end of march so here which rate we bought which rate we sold all this trade summary summary that you can see over here so this is how uh we provided the trading tips and the client followed our tips and got the benefit of more than 77 000 profit in just five weeks i have been trading in stock market and commodity market for more than 11 years now and i have a good uh grip over the commodity market especially and i am a technical analyst certified technical analyst from national stock exchange academy so on basis of my technical analysis on basis of my experience of more than a decade i provide trading tips advisory service and mentorship to people who want to make money through stock market and commodity market so those of you who haven't yet started availing my trading advisory service or trading tips or investment advisory service you are most welcome come on join me and make good money under my guidance thank you for watching best wishes to you all you can contact me through whatsapp telegram you have my details in the video scroll line and in the video description thank you we have a great opportunity for you to join us for sharing your questions the video is is the video is the video the video is the video is